एक लड़के को एक लड़की से प्यार हो गया। नहीं नहीं, सच बात तो यह है कि एक गरीब लड़के को एक अमीर लड़की से प्यार हो गया। लड़की के प्यार में पागल लड़का अपने आप पर काबू न रख सका। एक दिन उसने लड़की को प्रपोज कर दिया। सोचिए आगे क्या हुआ होगा। आपने बिल्कुल सही समझा। अमीर लड़की ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा, तुम्हारी पूरे महीने की कमाई और मेरे एक दिन का खर्चा एक बराबर है। बस इतनी ही बराबरी है हम दोनों में, और बाकी सब ज़मीन और आसमान जैसा है। तुम सोचते हो कि तुम जैसे किसी से भी मैं शादी कर सकती हूँ। मैं तुमसे कभी प्यार करना तो दूर ऐसा सोचना भी पसंद नहीं करूँगी। इसलिए मेरे बारे में भूल जाओ और अपने स्तर की किसी और को ढूंढो और उससे शादी करो। सोचिए कि आप किसी से बेपनाह प्यार करते हैं और वो आपको इतनी निर्दयता से शब्दों के तीर आपके प्यारे भरे दिल पे छोड़ दे, कैसी हालत होगी आपकी। बेचारा गरीब लड़का आहत होकर खून के आंसू पीकर वहां से सिर झुकाकर चला गया। इतनी कठोरता से ठुकराए जाने के बावजूद पता नहीं क्यों लड़का उसे कभी भी भुला नहीं पाया। शायद सच्चा प्यार ऐसा ही होता है। इस घटना को लगभग दस साल बीत गए। एक दिन वह गरीब लड़का और अमीर लड़का गलती से एक शॉपिंग मॉल में एक दूसरे से टकरा गए। लड़की ने तुरंत उस लड़के को पहचान लिया और कहा, अरे तुम, तुमने अपने स्तर की कोई लड़की ढूंढकर उससे शादी की या नहीं? मैंने अब एक बहुत ही स्मार्ट आदमी से शादी कर ली है जिसकी एक महीने की सैलरी दस लाख रुपए है। क्यों, अच्छा हुआ ना मैंने तुमसे शादी नहीं की। लड़का उस लड़की की अब भी परवाह करता था। वो उसको दर्दनाक शब्दों उसने आज भी पहले की तरह सुनकर अपने आंसू रोक लिए और कुछ नहीं कहा। लड़की अकेली मॉल में नहीं आई थी, उसका पति भी उन्हें बातें करते देख उनके पास आ पहुंचा। लेकिन इससे पहले कि लड़की कुछ बोल पाती, उसके पति ने तुरंत उस लड़के को पहचान लिया जिससे वह बात कर रही थी और कहा, सर आप, गुड आफ्टरनून सर, मुझे लगता है आप मेरी पत्नी से मिल चुके हो। गुड आफ्टरनून, लड़के ने लड़की के पति से कहा। फिर पति अपनी पत्नी को बोला, डार्लिंग, मैं चाहूँगा कि तुम मेरे बॉस से मिलो। ये सौ करोड़ के उसी प्रोजेक्ट के स्पॉन्सर हैं जिस पर मैं काम कर रहा हूँ। लड़की सिचुएशन का यू टर्न देखकर हैरान रह गई। अब साफ दिखाई पड़ रहा था कि ना तो उसकी आंखें ना ही उसका मुंह कुछ कह पा रहे थे, ऐसी स्थिति थी। लड़का बस मुस्कुराया और कहा, ठीक है मिस्टर, मुझे जाना होगा। मेरे पास करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। आज आपको देखकर बहुत अच्छा लगा। आपका दिन अच्छा रहे। कुछ देर के लिए पति पत्नी बस उस लड़के को जाते हुए देख ही रहे थे। लड़की ने झटके से उबरने की कोशिश की।
और अपने पति से पूछा, क्या वाकई ये तुम्हारा बॉस था? हाँ डार्लिंग, काफ़ी विनम्र व्यक्ति हैं ना, लेकिन उनके जीवन के साथ काफ़ी दुखद कहानी जुड़ी हुई है। उन्होंने एक बार मुझे कहा था कि वह एक लड़की से प्यार करते थे, लेकिन उसने उन्हें छोड़ दिया क्योंकि वह तब गरीब थे। इस वजह से उन्होंने जीवन में कड़ी मेहनत की और क्योंकि वह होशियार हैं, वह सफल हो गए। अब वह एक करोड़पति हैं जो एक महीने में लाखों डॉलर कमाते हैं। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि वो लड़की से एकदम सच्चा प्यार करते थे, इसलिए वो आज भी अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाए। उन्होंने अब तक शादी नहीं की। पति उसके गुणगान गाता रहा। पति ने कहा, कितनी खुशनसीब होती वह औरत अगर इस भले आदमी से शादी कर लेती। पत्नी पूरी तरह से सदमे में थी और एक शब्द भी नहीं बोल सकी। दोस्तों, जीवन हमारी उम्मीद से भी ज़्यादा छोटा है, इसलिए दूसरों को उनकी वर्तमान परिस्थितियों के कारण नीचा दिखाकर बहुत अभिमानित या गर्वित होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। समय के साथ चीज़ें और परिस्थितियाँ बदलती हैं।